durg में दिगंबर जैन पंचायत ने की विश्व के कल्याणार्थ पहल, चौदह महामंत्र के सामूहिक जाप व महायंत्र का आयोजन।
श्री दिगंबर जैन पंचायत durg ने विश्व के कल्याणार्थ विशेष धार्मिक पहल करते हुए जैन समाज के प्रमुख मंत्र नमोकार महामंत्र के सवा लाख सामूहिक जाप अनुष्ठान का 14 सितंबर से 16 सितंबर तक और विश्व शांति महायज्ञ का 17 सितंबर को पूरे विधि विधान के साथ किया जा रहा है। इस तरह का धार्मिक आयोजन durg शहर में पहली बार हो रहा है, जो आरिका रत्न 105 सौभाग्यमती माता जी के सानिध्य में संपन्न होगा। गौरतलब है कि प्रेस वार्ता में आरिका रत्न 105 सौभाग्यमती माता जी ने मीडिया को बताया कि पृथ्वी का कण कण हमें त्याग करने का संदेश देता है। त्याग करने से सुख मिलता है। मृत्यु के पहले त्याग करने वाला व्यक्ति बैरागी होता है। त्याग का जीवन में महत्वपूर्ण स्थान है। जितना हम त्याग करेंगे उतनी अधिक हमें सफलता मिलेगी। साथ ही श्री दिगंबर जैन पंचायत durg के अध्यक्ष ज्ञानचंद पाटनी और मंत्री चातुर्मास के संयोजक संदीप लुहाड़िया ने मीडिया से चर्चा में बताया कि यह महत्वपूर्ण धार्मिक कार्यक्रम दिगंबर जैन मंदिर बनियापारा durg में संपादित होगा। नमोकार महामंत्र के जप और विश्व शांति महायज्ञ में प्रदेश भर से जैन समाज के श्रद्धालु हजारों की संख्या में शामिल होंगे। फलस्वरूप आयोजन की भव्य तैयारी छतरपुर से आए बाल ब्रह्मचारी पंकज शास्त्री के निर्देशन में अंतिम चरण में है।
यहाँ पर durg नगरी, जिसको धर्म नगरी के माध्यम से हम जानते हैं, जहाँ पर प्रतिवर्ष यहाँ पर चतुर्मास साधु संतों के प्रतिवर्ष होते हैं, उसी श्रृंखला में यहाँ पर यह नमोकार महामंत्र जी का सवा लाख जाप, हम यदि प्रतिदिन जाप करते हैं, माला फेरते हैं, तो 108 मोती की माला से 108 बार नमोकार मंत्र जपते हैं। लेकिन अभी जो यहाँ पर अनुष्ठान हो रहा है वो एक माला नहीं, एक मंत्र नहीं, बल्कि सवा लाख मंत्रों का जाप यहाँ पर किया जाने वाला है, जो सिर्फ इस समाज के लिए ही शांति नहीं बल्कि विश्व शांति और विश्व कल्याण की भावना को लेकर के यह अनुष्ठान किया जा रहा है। और इस अनुष्ठान में सिर्फ durg के नहीं बल्कि durg के, chattisgarh के आसपास के और आसपास के अलावा अन्य अन्य राज्यों से, अन्य अन्य क्षेत्रों से यहाँ पर उस अनुष्ठान में सम्मिलित होने के लिए लोग यहाँ पर एकत्रित होंगे। और यहाँ पर एक इतिहास में पहली बार, durg के इतिहास में पहली बार ऐसा होगा कि यहाँ पर एक साथ, अभी तक हम एक मंडल को मार करके उस पर विधान करते थे, पूजन करते थे, लेकिन यहाँ पर 35 मंडल मारे जाएँगे, 35 सौधर्मेंद्रों के द्वारा, 35 सौधर्म और 35 सौधर्म इंद्राणी कपल के द्वारा, और पूरे सिंगल में बहुत सारे लोग, हजारों की तादाद में लोग यहाँ पर मिलकर के इस महामंत्र जाप के अनुष्ठान की पूर्ण आहुति करेंगे। यहाँ पर महायज्ञ किया जाएगा। कहते हैं कि जो हम महायज्ञ करते हैं, हवन जिसको हम बोल सकते हैं कि हवन करते हैं, उस हवन में जो हम मंत्रों के द्वारा आहुति करते हैं, जो मंत्रों के द्वारा आहुति की जाती है, उससे जो धुआं निकलता है, वो धुआं हवा के माध्यम से जहाँ जहाँ तक जाता है, वहाँ वहाँ के जीवों को उस मंत्र का प्रभाव, उस उस मंत्र की शक्ति का प्रभाव और वहाँ वहाँ के जीवों को सुख, शांति और समृद्धि का अनुभव प्राप्त होता है। इस भावना को लेकर के यहाँ पर ये भव्य णमोकार महामंत्र जी का अनुष्ठान किया जा रहा है, जिसमें देश कोट भी रहेगा। सभी लोग सात्विक एकदम शुद्धता के साथ, शुद्ध मन के साथ, शुद्ध विचारों के साथ और शरीर की पवित्रता के साथ, एकदम शुद्धि और विशुद्धि के साथ यहाँ पर एक लय से एक साथ मिलकर के भक्ति और संगीत के साथ जाप आराधना करेंगे। और मैं यही कहूँगी कि जितने भी लोग इस नीच को सुने, समाचार को प्राप्त करें, वो लोग भी इस अनुष्ठान में सम्मिलित होकर के पुण्य का अर्जन करें, धर्म का अर्जन करें। पूरी durg समाज और हमारी पूरी कमेटी, श्रीमान श्री अध्यक्ष जी हमारे ज्ञानचंद जी पाटनी जी, हमारे संदीप जी लोहाड़िया जो कि संयोजक हैं, जो बहुत ही ऊर्जावान और पूरी कार्यक्रम को बहुत अच्छे तरीके से सजाने का जो प्रयास करते हैं, ऐसे हमारे महेंद्र जी और हमारे मनीष जी बड़जात्या जी और बाकी हमारे विमल जी बड़जात्या दादा जी और पूरे समाज के कमेटी के सभी लोग इस कार्यक्रम को बहुत अच्छे तरीके से सजाने का, बहुत अच्छी व्यवस्थाओं को देने का प्रयास कर रहे हैं। सबके लिए बहुत बहुत आशीर्वाद। और आप सब लोग यहाँ पर आए और आप सब लोगों ने इस पत्रकारिता के माध्यम से जो इस बात को पूरे जन जन तक इस मीडिया के माध्यम से फैलाने का काम करेंगे, बताने का काम करेंगे, निश्चित है आप सब लोग भी इस पुण्य के भागी बनेंगे। सबके लिए बहुत बहुत आशीर्वाद।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.